हेलो इस्टुनेंस तो आजकी विडियो में अगेन हम चेटर सीखने वाला है लीमीट लख्स अलएडी इस चेटर लेके दो वीडियो अप्लोड हो चुके और यह लास्ट वीडियो होने आला है इसके बाद विकर कोई क्यों क्यों रहेगी तो वीडियो जरूर करेंगे लास्ट के दो वीडियो में मैंने क्या explain किये हुए जो starting के अवेवे टैप के समस्थे वो मैंने solve किये उसके बाद second वीडियो में मैंने आपको root वाले समस्थ solve करा है अंडरूट के समस्थ यह सारे solve करा है तो जो यह समस्थे जो मैंने लास्ट दो वीडियो में सॉल किये यहां से एक अभी में टाइप के और एक मेने अंडर्बूट के सॉल किये जिसकी लिंक मैं डिसक्रिशन में दे दोगा तो वीडियो जलू चैक आउट कीजिएगा बात करते हैं आज के इस वीडियों के तो आज हम और क्या interesting सीखने वाले तो आज हम एक और different type का sums सीखने वाले जो आज आमें पूछा है जाता है कि इस chapter में से 4 से 5 type के sums पूछी जाता है जिसमें से आपको 3 या 4 sums solve करने रहते हैं गुजरा दिश्रिटी में तो आज में जो sums लेना हा लोग उसको बोलूगा में infinity type के sums जो infinity type के sums रहते है उसको कैसे solve किया जाता है आज विडियो मैंस मिलता हुआ तो आप चैनल में पहली पर आए तो सबसाब जरू कीजिएगा और चैनल को सेल करना ना भूलिएगा क्योंकि जिसम जाज से ज्यादा लोगों तो पहुंच सके और उनकी भी हैल्प हो सके तो इस स्टाट करते हैं तो समसे करें स्टाटिंग करता हूँ में question number 47 से देख सकते हैं यह लिखा गया x to 10 to infinity limit 3x square plus 5x plus 7 upon में 2x square plus 3x minus 2 अब बात करता हूँ infinity मतला आप जानते हैं कि x की value अनक तक रहेगी इसमें कोई fix value दी गई नहीं होगी तो इस स्टाट में समसे कैसा solve करेंगी तो देखे कैसा होने वाला है तो मैं समस लिख देता हूँ question number 47 हम स्टाट कर रहे जा लिखा गया x tend to infinity limit और सम से 3x square plus 5x plus 7 upon में 2x square plus 3x minus 2 तो देखे इंफिनिटी के solve करने के लिए जो मैं बता आपको वैसे ही करता है देखे आप always जो समस दिया को उसमें सब x की always highest power को check out कीजिए यहाँ देखो x की 2 power यहाँ पर x की 1 और यहाँ दो x ही नहीं तो highest power जो उपर की equation में आपको देखे है x की कितनी power है 2 power है अब नीचे भी check कीजिए आपको भी semi मिलेगा अब उपर x की 2 power highest है तो नीचे भी 2 होनी चाहिए यहाँ एकस की 2 है फिर यहाँ पर x की single है तो highest power की 2 है तो हमें क्या करना infinity की टाइप की sums में always highest x की power को बाहर common निकाले है तो यहाँ आपको एकस की square हम क्या करेंगे common निकालेंगे उपर में अब common तो निकल गया लेकिन यहाँ तो only x की square तो 3 x के पास ही है 5 के पास तो है नहीं तो क्या करना है हमें always यहाँ पर 3 x square अब आपको निकाले है यह अब चाहिए को आपको निकाला है x square क्योंकि common निकालता में इसका मेन अभी ऐहा हि को हम डिवैड कर रहे लिए तो हम उस फ्लॉप में लिख दे नहीं plus 5 x तो अब नमे x square क्योंकि वही यह वहीं common neकाल रहे plus 7 upon a př. x square तो x square common निकालेंगे, x square common निकालेंगे, तो यहां पर क्या हुआ, 2x square के upon x square item कीजिए, plus again, 3x upon x square लिखिए, minus 2 upon x square लिखिए, अब देखिए, क्या रहेगा, बाहर की highest जो common निकला, x square, x square cut हो जाएगा, अब अंदर में रिखिएगा, यहां 3x square के upon x square है, तो यहां पर x square से x square total cut हो गया, only digit में क्या बचा, 3 बच जाएगा, बट यहां पर x की उपर 1 power है, और नीचे x की 2 power है, तो cut होगी भी नीचे है ना, एक x की power बच जाएगी, तो उपर only 5 रहेगा, और upon में क्या रहे जाएगा, x रहे जाएगा, second, यहां तो x की उपर power है नहीं, तो कुछ cut, possible ही नहीं, तो upon में ऐसा कैसा x square रहे जाएगा, यह उपर का solution हो गया, अब यहां पर x की 1 और नीचे एक x की 2 है, तो नीचे अपना एक x बच जाएगा, 3 upon max, same यहां पर, sorry, minus, यहां पर तो कुछ cut होना और पॉसिबल नहीं, तो upon में ऐसा x की रहे जाएगा, यह अपना होगया, cutting का solution, complete होगया, अब क्या कहना, आप x की value लगना, अब यहां पर देखिएगा, जब भी लिए infinity होगा, तो मतलब यह होगी, x की value आपको लेनी है 1, पर यहां तो, वह भी x check out कीजिए, into में नहीं, सम x का रहेंगा, divide में रहेगा, तो आपको वो value तो चाहिए नहीं, तो divide की चाहिए, तो 1 upon x की value चाहिए आपको, और साथ में 1 upon x square की value चाहिए, जब भी x is equal to 1 लेंगे न, तो upon की value के लिका, यहां assume कर लेना, 0 assume करना होगा, 1 upon x is equal to 0, 1 upon x is equal to 0, ऐसे जितने भी होगा, अपको में x की 3 होगा, तो भी यहां होगा, 0 होगा, तो value हमा रखेंगे, तो 3 तो sam to sam, यहां पर plus 5, 1 upon x है यहां पर right now, तो उसकी value क्या assume की रही है, 0, second plus 7, 1 upon x is equal, उसकी value क्या हो जाएगी, 0, okay, upon में sam देखेंगे, वैसे करना हम x की value के लिए, यहां पर 2 है single, तो 2 तासे रहेगा, plus, यह 3 के upon x है, मतलब 1 upon x हुआ, उसकी value क्या रखेंगे, हमें 0 रख देना है, sam, यहां पर 2 upon में 1 upon x उसकी रखेंगे नहीं हुआ, तो उसकी value क्या assume की 0, तो अब क्या रहता है, यह दो 0, 0 हो चुगा, तो उपर only क्या digit बचेगा, only आपका 3 ही रह जाएगा, और नीचे भी यह 0, 0 हो चुगा, तो only क्या बचेगा, 2 बचेगा, यह हमारा होगया final answer, 3 by 2, यह होगया infinity का solution, इन सुल्टे मुली तो आपका answer क्या रहेगा, जो sums में, जिसमें x की highest power होगी न, only y digit बचेगा, आपकी सब cut हो जाएगा, मतलब 0 हो जाएगा, तो 3 by 2, यह हमना answer होगा, एक को सम्सम सॉल्ट कर देए, इस infinity को समझने के लिए, इस बाद थोड़ा out of sum लेते, question number हम लेंगे, 46 लेंगे, यहाँ पे देखो, x की 3 plus 1 दिया गया, अपन में 2 दो bracket दिया गया, first bracket में x square plus 2 है, second bracket में x plus 3 है, तो पहले क्या करना, इस bracket को open करना पड़ेगा, उसके बाद हम solution करेंगे, तो दिखेंगे, कैसे solve करेंगे, question number 46, question right down कर लेंगे, लिखा गया था, x 10 to infinity limit x की 3 plus 1, अपन में x square plus 2, first bracket में, second bracket में x plus 3, तो solution करने जाए पहले तो इस bracket को open करके single कर दो, तो अपन में जो bracket है, उसका into करना, आपन में x square plus 2 का second वाले से into करेंगे, तो पहले x square का into करेंगे x से, तो x का 3 हो जाएगा, again x square का 3 से करेंगे, प्लस 3x square हो जाएगा, अब 2 का into करना second वाले bracket से, 2 का x से करेंगे तो plus 2x और 2 का 3 से करेंगे तो क्या होज़ेगा plus 6 यह हमने bracket open कर दिया अब हम solution करेंगे infinity के लिए तो जैसे solution हमने सुछाया वैसे करेंगे क्या करना highest power को common लेना तो यह x की 3 plus 1 है तो highest power के x की 3 हुआ की नहीं हुआ तो x की 3 अमने क्या निकाल लिया common निकाल लिया common निकाल लिया तो हरेके अपन में लिख दो x की 3 तो थाई अपन में x की 3 जो common निकाला plus 1 तो 1 अपन में जो अपने common निकाला x की 3 यह हो गया उपर का solution अब बात करते हैं अपन में same आप x3 या 2 है 1 तो हाइस तो x3 common है और वहीं रहेगा जो उपर हाइस रहेगा तो x3 अपने common निकाला अब हरे क्या पॉन मैं x3 लिख दिने गा मैं x3 upon max 3 is plus 3x square upon max 3 power आयेगा plus 2x upon max 3 power लिख देना है plus 6 upon max 3 अब यह जो बाहर common आया हाइस पार हो तो cut होना ही है definitely अब यहां पर देखो x3 total cut हो गया कुछ नहीं बचा तो one digit में लिखना रहेगा right plus 1 यहां तो कोई cutting possible नहीं हो तो sam2 sam1 के upon max 3 रहे जाएगा okay second वाले upon में check करते हैं यहां पर देखो x3 3 और x की थी total cut हो गया only क्या बचा one ही बचा right plus यहां पर x की 2 upon उपर पावर है और नीचे x की 3 पावर है तो नीचे एक पावर रहे जाएगा 3 upon में x बच जाएगा next यहां पर x की 1 है नीचे x की 3 है तो x की 2 पावर पच जाएगा तो यह तो कुछ cutting possible ही नहीं है तो 6 x upon में 3 रहे जाएगा आप क्या करना हम value reset करना लेगा अब इसका एक को solution करना नहीं है तो यहां रखेगा upon के x के लिए क्या मान लेनेगा always 0 1 upon x होगा तो भी 0, 1 upon x की square होगा तो भी 0 और नीचे 1 upon x की 3 होगा तो भी 0 लेना है तो क्या होता है यहां पर यह जो 1 by x की 3 है 0 हो जाएगा यहां पर 3 upon में x सब की value 0 हो जाएगा तो only क्या बच जाएगा डिजिट में जो 1 और यहां पर 1 जो single digit है जिसके साथ x नहीं अली वही रह जाएगा तो 1 by 1 अली यही डिजिट बचेगा तो 1 by 1 आंसर होने वाला है 1 यह उसका final solution होगा answer भी हम लोग एक बार check out कर लेते है question number 46 answer है 1 इतना easy solve दरना रहेगा infinity or sums को highest power को common निकालिए और हर एक के अपन में लिखतीजिए बस यह simple सा formula है तो वीडियो समझ में आए तो उसे like जरू की जरू की जरू की जरू करना न भूलेगा और कुई query है तो comment box में जरू लिखिएगा तो बस आज के वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं मिलते हैं next वीडियो में